आज रसिया और यूक्रेन लगभग तीन महीनों से युद्ध में उलझे हुए हैं। भले ही रसिया यूक्रेन के सारे शहरों को खंडहर में तब्दील कर दे रहा है, लेकिन फिर भी ज़ेलेंस्की रसिया का डट कर सामना कर रहे हैं। इन तीन महीनों के लड़ाई के दौरान यूक्रेन के साथ साथ रसिया को भी भारी खामियाजा उठाना पड़ रहा है। उधर यूक्रेन का सरदर्द सिर्फ रसिया है तो दूसरी तरफ रसिया को सारे पश्चिमी देशों से खतरा बना हुआ है। वैसे अगर रसिया और यूक्रेन इन दोनों देशों को कंपेयर करें तो यूक्रेन पावर के मामले में रसिया के सामने दूर दूर तक कहीं नजर नहीं आता। भले ही रसिया दुनिया का दूसरा सबसे सुपर पावर देश हो, लेकिन फिर भी यूक्रेन रसिया को तीन महीनों से युद्ध में उलझा कर रखा है। आखिर वो कौन सी कारण है जो इतने शक्तिशाली देश को एक छोटा सा देश इतने दिनों से रोक कर रखा है? आइए देखते हैं हम इस आज के वीडियो में। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब करें। दोस्तों, रसिया और यूक्रेन में ऐसी कई बार सीमा विवाद हुई हैं जो कि इनके रिश्तों में खटास पैदा कर दी हैं। लेकिन रसिया और यूक्रेन के इस जंग के बीच में सिर्फ उन्हीं का दोष नहीं है, बल्कि इसमें अमेरिका का बहुत बड़ा हाथ है। दरअसल अमेरिका और रसिया दोनों एक दूसरे के बहुत पुराने दुश्मन हैं। भले ही अमेरिका आज सुपर पावर कहलाता है, लेकिन रसिया भी इस पद पे कभी रह चुका है। दरअसल जब सोवियत संघ का खंडन नहीं हुआ था तब दुनिया का सबसे शक्तिशाली देश रसिया ही था, लेकिन जब सोवियत संघ का खंडन हो गया तब रसिया से एक साथ तेरह देश अलग हो गए, जिसमें बेलारूस और यूक्रेन भी शामिल थे। लेकिन जब यूक्रेन रसिया से अलग हो गया तो रसिया और यूक्रेन में अनेकों बार सीमा विवाद के लिए तनातनी हो गया था। इसलिए यूक्रेन को एक ऐसा ग्रुप की तलाश थी जो कि युद्ध जैसी स्थिति में यूक्रेन की मदद कर सके, और इसलिए यूक्रेन ने नाटो को ज्वाइन करने का फैसला लिया। नाटो एक ग्रुप है जिसमें फ्रांस, ब्रिटेन और अमेरिका जैसे देश शामिल हैं। अगर कोई देश नाटो में शामिल हो जाता है और कोई दूसरा देश नाटो के किसी भी सदस्य देश पर हमला करता है तो नाटो के बाकी सारे देश मिलके उस पर हमला कर देते हैं। अगर मान लीजिए कि यूक्रेन अगर नाटो में शामिल हो जाता और फ्यूचर में कभी रसिया यूक्रेन पे हमला करता तो नाटो के सारे सदस्य देश जैसे कि अमेरिका और फ्रांस, जापान सब मिलके एक साथ रसिया पे हमला कर देते हैं। ये तो हो गई नाटो के बारे में, लेकिन आपको बता दें कि रसिया और अमेरिका आखिर क्यों एक दूसरे के इतना विरोध करते हैं, क्योंकि अमेरिका और रसिया का कोई सीमा विवाद भी नहीं है। तो बता दें दोस्तों कि रसिया और अमेरिका दोनों बहुत ही डेवलप कंट्री हैं और दोनों दुनिया के सबसे शक्तिशाली देशों में से एक हैं। अमेरिका आज इतना आगे निकल चुका है कि दुनिया के बाकी देशों को वहां तक पहुंचने में काफ़ी वक्त लगने वाला है, सिवाय रसिया के। और यही वो कारण है कि अमेरिका रसिया को हमेशा पीछे ढकेलना चाहता है। दरअसल अमेरिका को ये डर लगता है कि रसिया जिस रफ्तार से डेवलप कर रहा है कहीं वो फ्यूचर में सुपर पावर ना बन जाए, और इसीलिए अमेरिका यूक्रेन को नाटो में शामिल होने की बात कही, क्योंकि अगर फ्यूचर में कभी रसिया और अमेरिका में कभी जंग जैसी सिचुएशन बनती है तो अमेरिका यूक्रेन के मदद से रसिया में आसानी से अपने सैनिकों को भेज सकता है और अमेरिका रसिया से आमने सामने की लड़ाई में भाग ले सकता है। दोस्तों, और यही कारण है कि रसिया यूक्रेन को नाटो में शामिल होने से मना कर रहा था, क्योंकि अगर यूक्रेन नाटो में शामिल हो जाता तो अमेरिका यूक्रेन में अपना मिलिट्री बेस बनाता, और अगर मान लीजिए कभी फ्यूचर में रसिया और अमेरिका में युद्ध जैसी परिस्थिति बनती है तो उस समय अमेरिका इसका फ़ायदा उठा सकता था और रसिया से आमने सामने की लड़ाई में भिड़ सकता था। इसलिए रसिया यूक्रेन को नाटो में जाने से मना किया, लेकिन यूक्रेन रसिया के इस बात को नकार दिया और नाटो में शामिल होने चल पड़ा। लेकिन रसिया को इस बात से बहुत दुख हुआ और उसने यूक्रेन पे हमला कर दिया। दरअसल ये बात यूक्रेन भी जानता था कि अगर यूक्रेन नाटो में शामिल होने की कोशिश करेगा तो रसिया यूक्रेन पे हमला कर देगा, लेकिन फिर भी यूक्रेन ये सब जानते हुए भी नाटो में शामिल होने चाहा, क्योंकि अमेरिका यूक्रेन को इतना मोटिवेट कर दिया था कि यूक्रेन को ये यकीन हो गया कि अगर रसिया यूक्रेन पे हमला करता है तो अमेरिका यूक्रेन का हर हालत में साथ देगा। लेकिन जब रसिया यूक्रेन पे हमला कर दिया तो अमेरिका समेत सारे नाटो देश पीछे हट गए, क्योंकि अमेरिका जो चाहता था वो तो हो गया, अब यूक्रेन से उसे क्या। अमेरिका यही चाहता था कि रसिया यूक्रेन पे हमला करे और ऐसा ही हुआ। जब रसिया यूक्रेन पे हमला कर दिया तो अमेरिका पीछे हट गया, क्योंकि अमेरिका को यूक्रेन या फिर रूस से कोई मतलब नहीं है। अमेरिका को सिर्फ इतना मतलब है कि रसिया को पीछे कैसे किया जाए। और अमेरिका को ये एक बहुत अच्छा मौका मिल गया, क्योंकि वो इस बहाने रसिया पे ऐसे अनेकों सेक्शन लगा सकता है जिससे रसिया का अर्थव्यवस्था नीचे गिर जाए। और ऐसा ही हुआ, जब रसिया यूक्रेन पे हमला किया तो अमेरिका और नाटो देशों ने मिलके रसिया के ऊपर इतने सेक्शन लगा दिए कि उसका अर्थव्यवस्था एकदम से नीचे गिर गया। अभी रसिया का हाल ऐसा हो गया है कि रसिया का करेंसी यानी रूबल का वैल्यू हमारे इंडिया करेंसी यानी रुपये से आधा हो गया है, यानी कि एक रुपये में दो रूबल आ जाएंगे। दोस्तों, अब ये तो हो गया अमेरिका और नाटो और यूक्रेन के बात, लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि आखिर जब नाटो और अमेरिका यूक्रेन का साथ छोड़ दिए हैं तो फिर यूक्रेन रसिया का तीन महीने से ऐसे डट का सामना कैसे कर पा रहा है। तो दोस्तों, आपको बता दें कि रसिया सिर्फ यूक्रेन से नहीं लड़, वो एक साथ अमेरिका समेत सारे नाटो देशों से लड़ रहा है, क्योंकि भले ही इस लड़ाई में यूक्रेन और रसिया शामिल हैं, लेकिन इस लड़ाई में यूक्रेन की मदद सारी नाटो देश और अमेरिका कर रहे हैं। अमेरिका अपने एडवांस वेपन्स और वो सारे हथियार दे रहा है जो कि युद्ध में कारगर हो सकते हैं। और नाटो के सारे सदस्य भी यूक्रेन का हर संभव मदद कर रहे हैं। भले ही इस लड़ाई में वो खुल के सामने नहीं आ रहे हैं, लेकिन वो
बिना युद्ध में शामिल हुए।
यूक्रेन का पूरा सपोर्ट कर रहे हैं, क्योंकि उन्होंने यूक्रेन से जो वादा किया था वो तो नहीं निभा पाए, लेकिन
अपनी तरफ से जहां तक हो सके
वो यूक्रेन की मदद कर रहे हैं ताकि यूक्रेन को भी ये ना लगे कि जब युद्ध शुरू हुआ तो सारे नाटो देश एक साथ डर के पीछे हट गए।
रसिया से।
आज अमेरिका समेत सारे नाटो को समझ में आ गया है कि अगर वो एक साथ मिलकर भी रसिया पे हमला करने की कोशिश करें तो भी रसिया पीछे नहीं हटेगा, क्योंकि भले ही आज आमने सामने की लड़ाई में यूक्रेन और रसिया ही शामिल है, लेकिन अगर अंदर से देखा जाए तो इसमें सारे नाटो देश और अमेरिका भी शामिल है। दोस्तों, रसिया भले ही शक्ति के मामले में दुनिया में द्वितीय स्थान पे आता है, लेकिन रसिया के पास ऐसे कई विध्वंसक हथियार है जिनका तोड़ अमेरिका के पास भी नहीं है। दुनिया का सबसे बड़ा बम जिसका नाम टी एस आर बम है वो रसिया के पास ही है। इस बम का मारक क्षमता आप इस बात से लगा सकते हैं कि जापान के हिरोशिमा में और नागासाकी में अमेरिका जो परमाणु बम गिराया था उससे ये बम दस हजार गुना ज्यादा शक्तिशाली है। अगर ऐसे में अमेरिका खुल के रसिया के साथ भिड़ता है तो अगर रसिया टी एस आर बम को अमेरिका के किसी भी शहर पे गिरा दे तो उसका शहर एक मिनट में खंडहर में तब्दील हो जाएगा। और ये बात सारे नाटो देश जानते हैं, इसीलिए वो खुल के यूक्रेन की मदद नहीं कर रहे हैं।
रसिया के पास।
ऐसी ऐसी मिसाइल हैं जो कि आठ मैक की रफ्तार से अपने टारगेट पे हिट करती हैं, जबकि अमेरिका के पास ऐसी कोई मिसाइल नहीं है जो कि इस स्पीड को टच कर सके। अमेरिका के पास जो सबसे फास्टेस्ट मिसाइल है वो भी फाइव मैक की स्पीड को भी टच नहीं कर पाती है। तो आप इससे अंदाज़ा लगा सकते हैं कि अगर रसिया से नाटो और अमेरिका रसिया से भिड़ते हैं तो उनको कितना भारी खामियाजा उठाना पड़ेगा। अगर नाटो और अमेरिका खुल के रसिया के साथ युद्ध में शामिल हो गए तो इंडिया रसिया के साथ जाएगा, क्योंकि इतिहास में रसिया भी इंडिया का उस समय मदद किया था जब सारे देश इंडिया के खिलाफ थे। उस समय रसिया भी इंडिया का साथ दिया था, तो ऐसे में इंडिया भी रसिया को अकेले नहीं छोड़ सकता है। दोस्तों, ये तो हो गई रसिया और यूक्रेन के बारे में, लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इसी समय चाइना और ताइवान में भी युद्ध होने वाली है, क्योंकि चाइना भी ताइवान को अपना हिस्सा बताते हुए युद्ध की सारी तैयारियां कर चुका है और चाइना सिक्किम के भी कुछ इलाकों पे अपना दावा कर रहा है। तो क्या इंडिया और चाइना में भी युद्ध होने वाला है? तो दोस्तों हम इस बात को आपको अगले वीडियो में बताएंगे, तब तक के लिए धन्यवाद। तो दोस्तों अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हम अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।